नमस्कार दोस्तों, आज 10 अप्रैल है और आज के द Hindu में क्या और क्यों पढ़ें इसे लेके हम फिर से हाजिर हैं। चूँकि दोस्तों अभी मैं बहुत दिनों से, मतलब पाँच छः दिन हो गए हैं जिससे मैंने द Hindu का ये नहीं डाला है, चूँकि मैं काफ़ी बीमार था इसके कारण से ये नहीं डाला है, पर अब कंटिन्यू रहने का प्रयास करूँगा। अभी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है और आगे मैं चाहूँगा कि कंटिन्यू रखूँ। और जो आप नहीं सुन पाते हो या इसमें कोई दिक्कत होती है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए। मैं डेली टास्क तो कम से कम दे ही देता हूँ ताकि आप उसे पूरा कर लें डेली के डेली, है ना। तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं यदि आप डेली टास्क देना चा-, लेना चाहते हैं और डेली पूरा करना चाहते हैं तो, ठीक है। तो जो सबसे पहली न्यूज़ है, telecom authority block 120 sender IDs for bulk messaging over China link. दरअसल क्या है कि, आ, कई ऐसे, आ, सेंडर होते हैं जो कि बल्क में मैसेज भेजते हैं ना, उनको जो टेलीकॉम अथॉरिटी है उन्होंने ब्लॉक किया है, 120 सेंडर को ब्लॉक किया है। किसके कारण से? चीन के साथ लिंक होने के कारण, है ना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे क्या दिया गया है, an investigation Indian cyber crime coordination centre 14C under the ministry found that head, headers were hosted from China, है ना। चीन के द्वारा ये किया गया था, तो इसे आप पढ़ लेंगे। इससे क्या होता है कि हमारे डेटा को वो वहाँ पे ले जाते हैं और उसके कई तरीके से उपयोग कर सकते हैं। छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं पर कई तरीके से वो दुरुपयोग उसका कर सकते हैं। उपयोग नहीं कहें हम, दुरुपयोग कहें। इसके बाद जो अगली न्यूज़ है, India tiger population top 3000 so census, है ना। तो बाघ के, जो बाघ की जनसंख्या है वो तो काफ़ी बढ़ चुकी है, लेकिन आप यह देखो कि ये जो, अ, पॉपुलेशन बढ़ा है इसके कारण कई चिंताएँ उत्पन्न हुई, कई लोगों को विस्थापन झेलना पड़ा है, कई ऐसे अब मैन वाइल्ड कन्फ्लिक्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें एक तो पीटी के लिए है कि इसके आंकड़े हैं, और मेंस के लिए जो कन्फ्लिक्ट है या जो विस्थापन है, है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये दो देखना है। इसके बाद एक और न्यूज़ है यहाँ पे, India to bridge language gap with neighbours. जो पड़ोसी देश हैं उनके साथ जो लैंग्वेज गैप है, भाषा की जो, भाषा का जो गैप है उसको दूर करने का प्रयास, मतलब है कि भारत में उन भाषाओं को बढ़ावा दिया जाएगा, है ना। जैसे आपने <clears throat> देखा, as now ICCR has zeroed in 10 languages, Kazakh, Uzbek, Bhutanese, Ghoti spoken in Tibet, Burmese, Khmer spoken in Cambodia, Thai, Sinhalese and Bhasa spoken in both Indonesia and Malaysia. तो ये बढ़ाने की बात की गई है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और आईसीसीआर कौन? Indian council for cultural relation, है ना। तो ये हमको देखना है।
इसको देख लेना है, साथ ही साथ किन भाषाओं को बढ़ावा दिया जा रहा है ये देखना है। इसके बाद इससे क्या फ़र्क पड़ सकता है आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, इसके प्रभाव को देखना है, है ना। तो आप पढ़ेंगे तो यहाँ से काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। इसके बाद है पेज नंबर सिक्स पे awaiting lift off into the second space age, है ना। आपने देखा होगा कि एक टाइम जो अंतरिक्ष का था अमेरिका और रसिया के बीच में था, पर अब धीरे धीरे आपने देखा होगा कि कई ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें निजी क्षेत्र भी हैं और कई देश भी हैं जो आगे आ रहे हैं। उसी पे बात की गई है कि अब जो दूसरा आ, मतलब ये युग है, सेकेंड स्पेस युग है, उसमें क्या क्या चीज़ें हो रही हैं और क्या बदलाव हुए हैं, इसी पे पूरी बात की गई है। तो और सबसे बड़ी बात है कि अब ये व्यावसायिक बन गया है, है ना। तो व्यावसायिक किस प्रकार से बना है, क्या फ़ायदे हैं, भारत अंतरिक्ष के क्षेत्र में कहाँ है, ये चीज़ें आप यहाँ से समझ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है ड्रैकोनियन रूल, है ना, न्यू अमेंडमेंट रूल्स और इंटरमीडिएरी गाइडलाइंस अमंग सेंसरशिप, है ना। <clears throat> यहाँ पे आप देखेंगे कि जो फेक न्यूज़ या फॉल्स न्यूज़ है, है ना, उसको रोकने के लिए या उस पर कभी-कभी क्या होता है कि इस तरीके के रूल्स लगा दिए जाते हैं कि कोई भी व्यक्ति कुछ भी बोल नहीं सकता है। तो उसी पे बात की गई है कि किस प्रकार से जो एक्सप्रेशन है, एक, एक तो ये है कि हम एक्सप्रेशन के नाम पे कुछ भी नहीं बोल सकते, पर यहाँ पे ये भी है कि किसी के खिलाफ बोलना भी और उस पर यदि बैन लगाते हैं तो वो भी दिक्कत है। इसी पे बात की गई है, तो आप इसे देख सकते हैं। इसके बाद है <clears throat> the population bomb, है ना, ये पेज नंबर एट पे है, the population bomb that never was, जो कभी था ही नहीं, ऐसा जनसंख्या विस्फोट जो कभी था ही नहीं, इसी पे बात की गई है कि जो पूरे विश्व में हम लोग एक नैरेटिव तो देखिए जनसंख्या विस्फोट हो जाएगा, जनसंख्या विस्फोट हो जाएगा, और अब वो कभी होगा ही नहीं या कभी था ही नहीं। हमने जनसंख्या विस्फोट करने का सवाल ही नहीं था, क्योंकि जो 2.1 का रेशियो है जिसमें स्थिर रहती जनसंख्या, अब इससे काफ़ी नीचे जा चुका है और धीरे-धीरे यह डिक्लाइन की ओर चलता जा रहा है। तो उसी पे पूरी बात की गई है, आप इसे पढ़ेंगे तो फिर समझ में आएगा। इसके बाद है <clears throat> centre plans revamp of livestock insurance scheme to raise coverage, है ना। जो लाइव स्टॉक होते हैं, जो पालतू पशु हैं, उनके इंश्योरेंस की बात की जा रही है, है ना। तो एक बात आपने देखा होगा कि लॉकडाउन के टाइम में जो लाइव स्टॉक हैं या जो पालतू पशु हैं, बकरियां, है ना, मुर्गियां, ये काफ़ी बीमा के रूप में काम करती हैं। कैसे काम करती हैं कि यदि हम ये इसको पालते हैं तो प्रत्यक्ष रूप से तो कोई फ़ायदा नहीं देती, लेकिन प्रत्यक्ष रूप से फ़ायदा देती है, इस तरीके से प्रत्यक्ष रूप से नहीं कि हमें दूध मिल रहा है या कुछ मिल रहा है, उस तरीके से फ़ायदा तो नहीं देती, पर जब मुसीबत आती है तो ये एक बीमे के रूप में काम करती है। तो हम इसे बेच के बहुत सारी चीज़ें या बहुत सारे जो हमारी ज़रूरतें हैं उसको हम पूरा कर लेते हैं। उस, उन पे अब हम उनको इंश्योरेंस पे लाने की बात कर रही है, सेंटर प्लान कर रहा है revamp livestock insurance scheme to raise coverage बढ़ाने के लिए। तो इसे आप पढ़ेंगे तो किस प्रकार से कवरेज बढ़ाया जाएगा इसके बारे में बात की गई है। इसके बाद जो है <clears throat> page number बारह पे है सिक्किमीज जो है <clears throat> page number बारह पे है, Sikkimese feel betrayed article 371 F is violated. यहाँ पे जो सिक्किम वासी हैं उनके अधिकारों के हनन की बात की गई है। तो आप संविधान का आर्टिकल 371 एफ पढ़ लेंगे तो उससे ज़्यादा समझ में आएगा आपको, ठीक है। इसके बाद जो है <clears throat> जो अगली न्यूज़ है जो हमें पढ़नी है वो एकदम सीधा है। What is the cyber insurance, what is cyber insurance, do small unit need cover, है ना। तो साइबर इंश्योरेंस जैसे यहाँ पे है कि हम कुछ कर रहे हैं या कुछ एक जैसे एक वेबसाइट बनाए हैं, उस वेबसाइट को रिस्क फ्री रखने के लिए किस प्रकार के इंश्योरेंस का कवर किया जाता है। और ये एक नया टर्म है, ये मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, साइबर इंश्योरेंस, है ना। ये एक बहुत बड़ा टर्म है कि अब हम अपने वेबसाइट को सुरक्षित रखने के लिए भी इंश्योरेंस लेना पड़ेगा, है ना। कि मान लीजिए हमारी वेबसाइट की कितनी कीमत है उसके हिसाब से, जैसे बहुत अच्छी वेबसाइट है उसको सुरक्षित रखने के लिए हमें 50 लाख का बीमा करवाना पड़ेगा, या बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी तो 5 करोड़ का बीमा करवाना पड़ेगा, या 50 करोड़ का बीमा करवाना पड़ेगा। फिर इस एक नया टर्म हुआ, अब ये किस प्रकार से काम करेगा इसी पे पूरी बात की गई है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर कल मिलेंगे क्या और क्यों पढ़ें के साथ। धन्यवाद।